नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे नेचुरल घरेलू नुस्खे जिनकी मदद से आप अपने लीवर को सुरक्षित रख सकते हैं और लीवर से रिलेटेड किसी भी डिजीज को दूर रख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप मेरी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें और प्लीज़ वीडियो को लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। दोस्तों, मानव पाचन तंत्र में लीवर एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। विभिन्न अंगों के कार्य, जिसमें कि भोजन चयापचय, ऊर्जा भंडारण, विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालना, डिटॉक्सिफिकेशन, प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन और रसायनों का उत्पादन शामिल है। लेकिन कई चीज़ें जैसे कि वायरस, दवाएँ, अनुवांशिक रोग और शराब लीवर को नुकसान पहुंचाने लगती है। लेकिन दोस्तों, आप घबराए मत, क्योंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे नेचुरली घरेलू नुस्खे जिनको अपनाकर आप अपने लीवर को मजबूत बना सकते हैं और बीमारियों से दूर रख सकते हैं। नंबर एक, हल्दी। हल्दी लीवर के स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए अत्यंत उपयोगी होती है। इसमें एंटीसेप्टिक गुण मौजूद होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट के रूप में हल्दी काम करती है। हल्दी की रोग निरोधक क्षमता हेपेटाइटिस बी व सी का कारण बनने वाले वायरस को बढ़ने से रोकती है। इसलिए हल्दी को अपने खाने में शामिल करें या रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पिए। नंबर दो, पपीता। पपीता लीवर की बीमारियों के लिए सबसे सुरक्षित प्राकृतिक उपचार में से एक है, विशेष रूप से लीवर सिरोसिस के लिए। हर रोज दो चम्मच पपीते के रस में आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पिए। इस बीमारी से पूरी तरह निजात पाने के लिए इस मिश्रण का सेवन तीन से चार सप्ताह के लिए करें। नंबर तीन, सेब का सिरका। सेब का सिरका लीवर में मौजूद विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। भोजन से पहले सेब के सिरके को पीने से शरीर की चर्बी घटती है। सेब के सिरके को आप कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका मिलाएँ या इस मिश्रण में एक चम्मच शहद मिलाएँ। इस मिश्रण को दिन में दो से तीन बार लें। नंबर चार, सिंहपर्णी जड़ की चाय। सिंहपर्णी जड़ की चाय लीवर के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाले उपचारों में से एक है। अधिक लाभ पाने के लिए इस चाय को दिन में दो बार पिएं। आप चाहें तो जड़ को पानी में उबालकर और पानी को छानकर पी सकते हैं। सिंहपर्णी की जड़ का पाउडर बड़ी आसानी से बाजार में मिल जाता है। नंबर पाँच, आंवला। आंवला विटामिन सी के सबसे संपन्न स्रोतों में से एक है और इसका सेवन लीवर की कार्यशीलता को बनाए रखने में मदद करता है। अध्ययनों ने साबित किया है कि आंवला में लीवर को सुरक्षित रखने वाले सभी तत्व मौजूद हैं। लीवर के स्वास्थ्य के लिए आपको दिन में चार से पाँच कच्चे आंवला खाने चाहिए।
नंबर छः, मुलेठी। लीवर की बीमारियों के इलाज के लिए मुलेठी का इस्तेमाल कई आयुर्वेदिक औषधियों में किया जाता है। इसके इस्तेमाल के लिए मुलेठी की जड़ का पाउडर बनाकर इसे उबलते पानी में डालें, फिर ठंडा होने पर छान लें। इस चाय रूपी पानी को दिन में एक या दो बार ज़रूर पिएँ। नंबर सात, अलसी के बीज। फीटकोस्टिट्यूएंट्स की उपस्थिति के कारण अलसी के बीज हार्मोन को ब्लड में घूमने से रोकता है और लीवर के तनाव को कम करता है। टोस्ट पर, सलाद में या अनाज के साथ अलसी के बीज को पीसकर इस्तेमाल करने से लीवर के रोगों को दूर रखने में मदद मिलती है। नंबर आठ, पालक और गाजर का रस। पालक और गाजर के रस का मिश्रण लीवर सिरोसिस के लिए काफ़ी लाभदायक घरेलू उपाय है। पालक का रस और गाजर के रस को बराबर भाग में मिलाकर पिए। लीवर की मरम्मत के लिए इस प्राकृतिक रस को रोज़ाना कम से कम एक बार ज़रूर पिए। नंबर नौ, एवाकेडो और अखरोट। एवोकैडो और अखरोट को अपने आहार में शामिल कर आप लीवर की बीमारियों के आक्रमण से बच सकते हैं। एवोकैडो और अखरोट में मौजूद ग्लूटाथायन लीवर में जमा विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालकर इसकी सफ़ाई करता है। नंबर दस, सेब और पत्तेदार सब्ज़ियाँ। सेब और पत्तेदार सब्जियों में मौजूद पैक्टिन पाचन तंत्र में उपस्थित विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालकर लीवर की रक्षा करता है। इसके अलावा हरी सब्ज़ियाँ पित्त के प्रवाह को बढ़ाती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे फूड्स जिनकी मदद से आप अपने लीवर को हेल्दी और बीमारियों से बचाए रख सकते हैं। आपको आज की जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट कर ज़रूर बताएँ। हम आप तक ऐसी ही नई और बेहतरीन जानकारियाँ पहुँचा सके, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।